अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कोट सूट की cutting And stitching. तो इस वीडियो में हम पैंट की cutting नहीं सीखेंगे, सिर्फ हम कुर्ते की cutting ही सीखने वाले हैं। तो वीडियो को जो है वो एंड तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही आसान मेथड से मैं आज आपको इसकी cutting सिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने कॉटन का फैब्रिक लिया है जो कि चार मीटर के करीब है। ये प्योर कॉटन है और ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल होता है। तो इसमें से हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम पैंट का जो है फैब्रिक निकाल के अलग कर देंगे। तो इसकी विड्थ मैं आपको दिखाती हूँ, थर्टी नाइन इंचेस है, बहुत ज़्यादा नहीं है। इतना जो है कपड़ा हमारे इस कोट सूट के लिए काफ़ी हो जाएगा। सबसे पहले हमें फैब्रिक को इस तरह फोर फोल्ड करके रख लेना है। उसके बाद में हम यहाँ पे कुर्ते की लेंथ लेंगे जो कि मैं यहाँ पे थर्टी सेवन इंच रख रही हूँ। एक इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे और चौड़ाई हम यहाँ पे थर्टीन इंच रख रहे हैं। तो चौड़ाई आपको जो है वो दामन के हिसाब से लेनी होती है। हम इस कुर्ते में कॉलर बनाने वाले हैं, तो हमें जो है यहाँ पे शोल्डर थोड़ा सा ज़्यादा लेना है। यानी अगर आपका शोल्डर जो है वो सेवन पॉइंट फाइव इंच है तो आपको यहाँ पे हाफ इंच ऐड करना है, जैसे मैंने यहाँ पे एट इंच रखा है। और बिल्कुल उसी तरीके से हम यहाँ पे हाफ इंच जो है एक्स्ट्रा डाउन में ले लेंगे, यानी हाफ इंच हमारा शोल्डर में ऊपर चला जाएगा। उसके बाद में हमें यहाँ पे निशान लगाना है हमारी चेस्ट की गोलाई का। तो यहाँ पे मैंने टेन इंच पे निशान लगाया है। उसके बाद में आपको अलग से सिलाई के लिए लेना होगा। उसके बाद आपको जो है वो वेस्ट की यानी कमर की यहाँ पे निशान लगाना है सेवन इंच। उसके बाद में हिप का निशान लगाना है, जैसे मैंने यहाँ पे फोर्टीन इंच तक लगाया है। उसके बाद में कमर की गोलाई का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं टेन पॉइंट फाइव इंच लगा रही हूँ। एक इंच मैंने जो है वो एक्स्ट्रा लिया है। यहाँ पे हमें डार्ट डालना है पीछे की तरफ, इसलिए तो यहाँ पे हम हिप का निशान लगाएंगे टेन पॉइंट फाइव इंच एक्स्ट्रा हमने यहाँ पे डेढ़ इंच रखा है सिलाई के लिए। यहाँ पे नेक की विड्थ मैंने तीन इंच रखी है। शोल्डर यहाँ पे हाफ इंच डाउन करेंगे। इसके बाद में आर्म होल का हम निशान लगाएंगे, यहाँ से हम गोलाई दे देंगे और उसके बाद में इन निशानों को आपस में इस तरह मिला देंगे। तो ये हमारा जो है वो cutting का निशान हो जाएगा और अंदर ये हमारा जो है फिटिंग का निशान है इस तरीके से। इसके बाद में हमें यहाँ पे जो है वो एक्स्ट्रा हम लंबाई रख रहे हैं, क्योंकि हम जो है हिप के पास से यहाँ पे नहीं ओपन करेंगे, हमें यहाँ तक सिलाई करनी है। तो मैंने यहाँ पे जो है थोड़ा सा और बढ़ा लिया, यानी नाइनटीन इंच तक रखा है। उसके बाद में इसे हम सीधा करेंगे दामन को और यहीं से हम गोलाई दे देंगे इस तरह, जैसे कुर्ता बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। और ये हमारे अंदर फोल्डिंग वाले निशान हो गया है। अब यहाँ पे हम गले का निशान लगाएंगे। तो बैक नेक के लिए सिर्फ हाफ इंच ही हमें निशान लगाना है। फ्रंट के लिए मैंने यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव इंच रखा है, आप चाहें तो तीन इंच भी रख सकते हैं। तो इतना करने के बाद में हम यहाँ पे ओपन करने के लिए एट इंच पे निशान लगा रहे हैं। यहाँ पे हम ब्लैंकेट बनाएंगे बटन्स लगाने के लिए। तो इतनी मार्किंग हमने कर दी है। अब हम यहाँ पे जो है इस तरह cutting करेंगे। पहले हम यहाँ पे बाहर की तरफ से cutting करेंगे, यानी जो हमने बैक का निशान लगाया था बैक पार्ट का, उस हिसाब से हम इसकी cutting करेंगे।
तो यहाँ पे देखिए मैंने cutting कर दिया है। अब यहाँ पे हम कट्स का निशान लगा देंगे कमर का, और जहाँ से हम स्लिट ओपनिंग करने वाले हैं। उसके बाद हम यहाँ पे फ्रंट आर्म होल की यहाँ पे निशान लगाएंगे और बैक पार्ट को हम यहाँ से अलग कर देंगे। उसके बाद में हम फ्रंट की cutting अलग से करेंगे। तो यहाँ पे हमें जो है वो नेक कट करना है और आर्म होल की गोलाई देनी है इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए नेक मैंने cutting कर दिया है और सामने से इसे हम हल्का सा यहाँ पे ओपन कर देंगे एट इंच तक। अब यहाँ पे हमें जो है स्ट्रिप कट करनी है सामने की तरफ जो हम लगाने वाले हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने दो स्ट्रिप कट करके रखी है। इसकी चौड़ाई तीन इंच है और लंबाई हमने जो है वो बारह इंच तक रखी है। दोनों स्ट्रिप जो है वो सेम होगी, एक में हम बाद में बुकरम लगाएंगे। तो यहाँ पे इसे हम पहले साइड में रख देते हैं। उसके बाद जो बचा हुआ फैब्रिक है इसके अंदर से हमें स्लीव्स की cutting करनी है। तो देखिए यहाँ पे मैंने डबल किया है, दोबारा से इसे फोल्ड करेंगे और इस तरह हमने फोर फोल्ड में फैब्रिक को रख दिया है। अब इसकी लंबाई चौड़ाई हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास लंबाई सेवनटीन इंच है और चौड़ाई मैंने यहाँ पे टेन पॉइंट फाइव इंच रखा है। अब यहाँ पे टू पॉइंट फाइव इंच पे हम खुले की तरफ से निशान लगाएंगे और यहाँ से हम गोलाई दे देंगे स्लीव्स के लिए। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे गोलाई दे दी है और यहाँ पे हम जो है साढ़े छः इंच पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से इसे क्रॉस करके मिला देंगे और इसकी हम cutting कर लेंगे। इसे अब हम खोलेंगे और दो हिस्से को हम इस तरह देखिए अंदर की तरफ से कट करेंगे। ये हमारा जो है वो फ्रंट की तरफ का हो जाएगा स्लीव्स। उसके बाद में यहाँ पे जो है हम सामने की तरफ अलग से जो है वो स्ट्रिप लगाने वाले हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पे जो है एक अलग से फैब्रिक की cutting करेंगे। तो मैंने यहाँ पे फैब्रिक को जो है वो फोर फोल्ड में रखा हुआ है। अब मैं आपको इसकी लंबाई चौड़ाई बता दूंगी। तो यहाँ पे दो दो पीस हमें अलग कर देना है। तो यहाँ पे स्ट्रिप की लेंथ 4.5 इंच है और विड्थ मैंने यहाँ पे 2 इंच तक रखी है। देखिए इस तरह आपको निशान लगाना है दो स्ट्रिप को एक साथ में रखते हुए और फिर इन निशानों को आपस में सिल देना है और इसे पलट देना है। तो दोनों स्लीव्स के लिए हम यहाँ पे इस तरीके की डिज़ाइन बना के रखेंगे। तो stitching के वक्त मैं आपको पूरा डिटेल में अच्छे तरीके से समझाऊंगी। उसके बाद में हमें दो स्ट्रिप की ज़रूरत होगी जो कि हम स्लीव्स में अटैच करेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो स्ट्रिप की cutting करी है। स्ट्रिप की जो चौड़ाई है वो तीन इंच तक है और इसकी लंबाई मैंने जो है वो सेवन इंच तक रखी है हमारे स्लीव्स के हिसाब से। तो यहाँ पे देखिए हमने दो स्ट्रिप को इस तरह रख दिया है। तो stitching के वक्त हम इंशाल्लाह सीखेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे जो है वो stitching स्टार्ट करते हैं स्लीव्स की। तो ये हिस्सा जो मैंने आपको बताया था कट करके, तो मैंने जो ये निशान लगाया है सेम इसी निशान के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से जो है इसके ऊपर मैंने सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पे हम कट्स का निशान लगा देंगे, उसके बाद में इसे हम पलट देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से इसे सीधा करना है और इसका पॉइंट भी हम अच्छे तरीके से निकाल देंगे। तो एक स्लीव्स के लिए हमने यहाँ पे बना के रेडी किया है। इसके साइड में हम बाद में सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से हमें सिलाई लगा देना है।
तो ये देखिए मैंने जो है इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। सेम इसी तरीके से आपको जो है वो दूसरी स्लीव्स के लिए भी रेडी करके रखना है एक साथ में। अब इसे अटैच करने का तरीका मैं आपको बताऊंगी। तो स्लीव्स को सबसे पहले आपको खोल देना है और यहाँ पे आपको मार्किंग कर लेनी है। ये इसका जो है वो सीधा साइड है और ये उल्टा, तो सीधी तरफ ही हमें जो है इसे रखना होता है। सबसे पहले हम जो है स्लीव्स का यहाँ पे सेंटर निकालेंगे और यहाँ पे हम एक निशान लगा देंगे बिल्कुल सेंटर में। उसके बाद में इसे सीधा करेंगे और स्लीव्स को देखिए मैंने बिल्कुल सीधा ही रखा है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में ये जो हमने बनाया है छोटी सी स्ट्रिप, इसे यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे हम पिन लगा देंगे। तो मैंने जो है इसे बिल्कुल सेंटर में रखा है। इसके बाद में हम स्ट्रिप लेंगे बड़ी वाली जो हमने cutting की थी। यहाँ पर भी आपको सीधे उल्टे का ध्यान रखना है और इस स्ट्रिप को जो है इस तरीके से आपको उल्टा करके रखना है इसके ऊपर, और इसके ऊपर बस एक सिलाई लगानी है। तो ये देखिए मैंने जो है इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। अब इसे हम टर्न करेंगे, स्ट्रिप को अंदर की तरफ कर देंगे और पूरी स्लीव्स को हम दोबारा से पलट देंगे। उसके बाद में हमें जो है किनारी पर से एक सिलाई लगानी है यहाँ पे। तो एक तरफ सिलाई लगाने के बाद मैंने यहाँ पे जो है सामने की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा दी है। तो हमारी जो है स्लीव्स इस तरीके से रेडी है। अब ये जो हमने स्ट्रिप छोटी सी लगाई थी इसे हम बिल्कुल सेंटर में रखेंगे और बाद में हम यहाँ पे एक बटन लगा देंगे। तो एक स्लीव्स हमारी यहाँ पे रेडी हो चुकी है, ये देखिए। तो सेम इसी तरीके से हमें जो है दूसरी भी रेडी करनी है जो कि मैंने रेडी करके रखी है। इसके बाद में हम यहाँ पे कुर्ती का नेक रेडी करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम ब्लैंकेट बना देते हैं। तो दो स्ट्रिप मैंने कट की थी, सबसे पहले एक स्ट्रिप को हम लेंगे और इस तरीके से हम इसे लगाएंगे। तो फैब्रिक मैंने यहाँ पे बिल्कुल सीधा रखा है कुर्ती का। तो इसे देखिए आपको इस तरह ही लगाना है, नीचे की तरफ से आपको स्ट्रिप को रखते हुए लगाना है और जहाँ तक हमने कट किया है बस वहीं तक आपको सिलाई लगानी है इसके ऊपर, और नीचे की तरफ हमें जो है वो सिलाई को पक्का कर लेना है। तो ये देखिए मैंने स्ट्रिप को लगा दिया है। उसके बाद में हमें जो है नीचे की तरफ एक हल्का सा कट लगाना होगा जहाँ तक हमने स्ट्रिप को अटैच किया है। बाद में हम उसे जो है इस तरीके से फोल्ड करके एक और सिलाई इसके ऊपर लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको इसके ऊपर सिलाई लगानी है, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पे कॉर्नर क्रॉस कट करेंगे। सिलाई के ऊपर बिल्कुल आपको कट नहीं करना है, कपड़े पे कट करना है और इसे इस तरह दबाते जाएंगे और यहाँ पे बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हमारा जो है वो एक इंच तक फोल्डिंग के बाद आ रहा है। तो पहले हम यहाँ पे एक सिलाई लगा देते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब इस हिस्से को अंदर कर देंगे। अब यहाँ पे मैंने जो है वो बुकरम ली है, एक इंच चौड़ी हमारी बुकरम है, इसे हम लंबाई के हिसाब से कट कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे जितनी लंबी आपको जो है वो ब्लैंकेट बनानी है उस हिसाब से आप कट कर लें।
तो यहाँ पे जो है मैंने एट इंच के करीब में कट कर लिया है। आप चाहें तो इसे डायरेक्ट जो है वो प्रेस से इसके ऊपर स्टिक कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे डायरेक्ट इसके ऊपर रखा है और फैब्रिक को मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फोल्ड किया है और एक सिलाई लगा के इसे अटैच किया है इस तरीके से। ये देखिए, आप ऐसे भी कर सकते हैं। उसके बाद में इसे दोबारा फोल्ड करेंगे। अब जो यहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक बच रहा है यहाँ पे हम निशान लगा देंगे। तो इस निशान के ऊपर हमें जो है इस स्ट्रिप को अटैच करना है। आप चाहें तो डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, लेकिन इस तरीके से बिल्कुल परफेक्ट हमारी जो है वो स्ट्रिप लग के रेडी होगी। अब दोबारा से इसे हम सीधा करेंगे और इसे दोबारा हम अंदर की तरफ से ही लगाएंगे। कुर्ती को मैंने बिल्कुल सीधा रखा हुआ है और इसे हम अंदर की तरफ से ही लगाएंगे। तो इस तरह हमें जो है नीचे की तरफ रखते हुए इस पट्टी को लगा देना है और जहाँ तक हमने कट लगाया था बस वहीं तक ही हमें सिलाई लगानी है और इसे हम पक्का करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर भी हमें क्रॉस में कट करना है। हल्का सा हम यहाँ पे कट लगा देंगे। इस कट लगाने की वजह से सामने की तरफ खिंचाव नहीं आता है और हमारा जो ये स्ट्रिप है वो बहुत ही अच्छे तरीके से बन के रेडी होती है। ये देखिए, अब हम इसे इस तरह सीधा करेंगे। इसके बाद में हमें जो है हमारे जो बकरम वाली स्ट्रिप है उसे जो है वो डबल फोल्ड कर देना है। यहाँ पे इस तरह इसे रखेंगे। देखिए, इसे सिलाई को अंदर करते हुए इसके ऊपर आपको रखना है और बिल्कुल जो है जितना हमारा फैब्रिक है उस हिसाब से ही हमें यहाँ पे फोल्ड करना है। तो मैंने यहाँ पे पहले पिन लगा दिया है ताकि हमारा जो बुकरम है वो बिल्कुल ना हिले। उसके बाद में इसे हम बिल्कुल सीधा करेंगे और नीचे से पट्टी को भी हम बिल्कुल सीधी करेंगे। यहाँ पे ज़रा भी खिंचाव नहीं आना चाहिए। ये देखिए, अब यहाँ से आप चाहें तो बिल्कुल सीधा रखें, चाहे तो क्रॉस कर लें। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्रॉस कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे वी शेप बना दिया है। आपके ऊपर आपको जैसा पसंद हो। बस देखिए, इस तरीके से आपको करते हुए सिलाई लगाते चले जाना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, यहाँ तक हमें सिलाई लगानी है। फिर कपड़े को इस तरह बराबर कर देना है। दोनों को एक के ऊपर एक रखेंगे स्ट्रिप को हम यहाँ पे। उसके बाद में यहाँ पे वी शेप देंगे। वी शेप देने के बाद थोड़ा सा हम एक इंच तक ऊपर आएंगे और यहाँ पे बिल्कुल सीधी लाइन बनाएंगे। फिर दोबारा हम नीचे जाएंगे, एक और सीधी लाइन बनाएंगे। अब उसके बाद में हमें यहाँ पे स्ट्रिप को पीछे कर देना है, नीचे वाली को। सिर्फ ऊपर वाली जो बुकरम वाली हमारी स्ट्रिप है उसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए, हमारी जो है वो बटन पट्टी भी अच्छे तरीके से रेडी हो गई। यहाँ पे आप चाहें तो काज वगैरह भी करा सकते हैं या डायरेक्ट बटन भी लगा सकते हैं। एक्स्ट्रा जो स्ट्रिप थी वो मैंने कट कर दी है। तो हमारा यहाँ पे सामने का नेक रेडी हो गया। अब हम बैक पीस लेंगे और शोल्डर को हमें सबसे पहले आपस में जॉइंट कर देना है। हम क्योंकि इसके अंदर कॉलर लगाने वाले हैं तो सबसे पहले हम जो है वो दोनों शोल्डर को आपस में जॉइंट करेंगे। तो दोनों शोल्डर को देखिए हमने जॉइंट कर दिया है। हमें इसमें कॉलर लगाना है। तो अब हमें यहाँ पे मेजरमेंट लेना होगा कॉलर के लिए। तो उसके लिए आपको देखिए किस तरीके से यहाँ पे मेजर करना है। एक सिरे से लेके दूसरे सिरे तक पूरी गोलाई से आपको मेजर टिप को इस तरह घुमाते चले जाना है और गले को बिल्कुल भी नहीं खींचना है इसमें।
तो ये देखिए मैंने यहाँ से यहाँ तक मेजर किया, ट्वेंटी इंच है। तो जितना भी आप मेजर करें उसका जो है वो डबल इस तरीके से आपको जो है फोल्ड करके रखना है। पेपर पेस्टिंग मैंने यहाँ पे लिया है तो ट्वेंटी था, मैंने यहाँ पे जो है वो टेन इंच से ज़्यादा एक इंच लिया, यानी इलेवन इंच तक मैंने लंबाई में रखा है और चौड़ाई मैंने यहाँ पे टू पॉइंट फाइव इंच तक रखी है। उसके बाद में हम यहाँ पे टेन इंच पे मार्क कर देंगे और एक इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे, यहाँ पे हम क्रॉस करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको जो है वो पाव इंच तक थोड़ा सा मार्क करना है और यहाँ पे थोड़ी सी गोलाई दे देनी है। तो इस तरह कॉलर में गोलाई देने से हमारा जो कॉलर है वो बहुत ही अच्छा शेप में बनता है। अब यहाँ सेंटर से भी हम पाव इंच तक यहाँ पे मार्क करेंगे और क्रॉस यहाँ पे हल्का सा निशान लगा देंगे। उसके बाद में हम इसकी जो है वो cutting कर लेंगे इस तरीके से। तो कॉलर की cutting करना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बस आपको सही मेजरमेंट लेना है और उस हिसाब से यहाँ पे कॉलर की cutting करनी है। तो मैंने यहाँ पे डबल फैब्रिक रखा है, एक फैब्रिक पे हम यहाँ पे स्टिक कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद में हम यहाँ पे हाफ हाफ इंच छोड़ते हुए चारों तरफ से इसकी cutting करेंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे एक हिस्से को पहले अलग कर देंगे, तो जिस पे मैंने स्टिक किया उसे अलग रखेंगे और यहाँ पे जो ये हिस्सा है यहाँ पे हमें फोल्ड करके इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। तो एक हिस्से पे मैंने यहाँ पे सिलाई लगाई है। अब यहाँ पे दूसरा वाला फैब्रिक इसके नीचे रखेंगे और इस तरह हम जो है इसमें पिन लगा देंगे और तीन तरफ से इसके अंदर हमें सिलाई लगानी है। तो हमें जो है यहाँ पे बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं लगानी है, बस उसकी किनारी पर से हम सिलाई लगाएंगे और उसके बाद में यहाँ पे कॉर्नर की cutting कर देंगे और इसे हम यहाँ पे सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद में दोनों कॉर्नर हमें अच्छे तरीके से इस तरह निकाल देना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने कॉलर रेडी कर दिया है। आप चाहें तो बाद में प्रेस भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक निकला हुआ है यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे और जो हमने मार्किंग की है उसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो अब हम कॉलर को लगाना स्टार्ट करेंगे। तो ये फैब्रिक वाला हिस्सा जो रहेगा यहाँ पे हम अंदर की तरफ से लगाना स्टार्ट करेंगे। देखिए कुर्ती को बिल्कुल आपको सीधा रखना है और कॉलर को आपको अंदर की तरफ से लगाते चले जाना है। इस तरह आपको लगाते चले जाना है और फिर जो शोल्डर वाला हिस्सा आएगा यहाँ पे आप चाहें तो हल्का सा कट लगा सकते हैं और यहाँ पे बिल्कुल भी आपको फैब्रिक को नहीं खींचना है। तो बिल्कुल सीधी सिलाई इसके ऊपर करते हुए हम चले जाएंगे। तो ये देखिए हमारा जो कॉलर है बिल्कुल परफेक्ट सही साइज़ में बना है। हमने यहाँ पे इसे अटैच किया है। अब जो है इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह आपको जो है वो इसे सीधा कर लेना है। और यहाँ पर तो हमने पहले से ही एक सिलाई लगाई हुई थी। अब हमें जो है वो सिलाई वाला हिस्सा अंदर की तरफ करते हुए दोबारा से इसके ऊपर एक सिलाई लगानी है। तो ये देखिए यहाँ पे हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। फैब्रिक को आपको जो है वो अंदर की तरफ करते जाना है और बस एक सिलाई लगाते हुए चले जाना है। तो इस तरीके से जो है आपका कॉलर वो अटैच हो जाएगा। अब यहाँ पे हम ऊपर की तरफ भी सिलाई लगाते चले जाएंगे। तो यहाँ पे हमें जो है वो फाइनल सिलाई लगा देना है इसके ऊपर। इस तरह हमारा जो कॉलर है वो अटैच हो चुका है। ये देखिए।
तो इसे जो है आपको इस तरह फोल्ड कर देना है। तो मैंने यहाँ पे कॉलर रेडी कर दिया है। तो यहाँ पे जो है मैंने नेक थोड़ा सा बड़ा रखा था, आप चाहें तो तीन इंच भी रख सकते हैं जैसा आपको बनाना है। तो यहाँ पे इसलिए मेरा कॉलर थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि मुझे थोड़ा बड़ा ही बनाना था। अब हमें जो है वो स्लीव्स को अटैच करना है। तो हमने जो है पहले से इसे रेडी करके रखा है। तो हम सबसे पहले स्लीव्स को यहाँ पे अटैच कर देंगे। तो स्लीव्स को हमेशा जो है वो डबल सिलाई में ही अटैच करना चाहिए। दोनों स्लीव्स को हमने अटैच कर दिया है। अब हमें यहाँ पे फाइनल फिटिंग की सिलाई लगानी है। तो दोनों तरफ हम इसके अंदर इस तरह सिलाई लगाएंगे और जितनी हमें जो है वो स्लीव खोलना है वहाँ तक हम सिलाई लगाएंगे। तो मैंने जो है वहाँ ऊपर आर्म होल की तरफ से नीचे की तरफ नाइनटीन इंच तक रखा था, उतना मैं सिलाई लगाऊंगी। लास्ट में हम नीचे घेरे में सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए हम सबसे पहले इसके अंदर फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो वीडियो को मैंने जो है वो बहुत ही ज़्यादा डिटेल में बनाया है, आप लोगों को इंशाल्लाह समझ में आ गया होगा। तो ये देखिए मैंने साइड की सिलाई भी लगा दी है, आप चाहें तो इसमें पॉकेट भी लगा सकते हैं। अब हम यहाँ पे लास्ट में नीचे की तरफ सिलाई लगाएंगे। तो इसमें हम सबसे पहले एक बार इस तरह सिंगल फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे गोलाई से। तो दोनों तरफ हम पहले सिंगल में सिलाई लगा देंगे, उसके बाद में हम फैब्रिक को डबल फोल्ड करेंगे और फिर सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह अगर आप सिलाई लगाएंगे तो इसके अंदर जो है वो फैब्रिक बिल्कुल भी गोल नहीं घूमेगा, क्योंकि ये हमने नीचे राउंड शेप दिया। अगर आप डबल फोल्ड करेंगे तो सही से सिलाई नहीं होती है। तो इस तरह हमारी जो है कुर्ती में अच्छे तरीके से सिलाई हो चुकी है। ये देखिए हमारी कुर्ती बिल्कुल रेडी है। अब लास्ट में हमें यहाँ पे बटन्स लगाने हैं। तो यहाँ पे मैंने कुर्ते वाली बटन ली है। तो इस बटन को देखिए मैंने यहाँ पे लगा दिया है और हमारा यहाँ पे जो है कोट सूट बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। और इस कुर्ती के साथ में मैंने जो है वो पैंट भी रेडी किया है। और यहाँ पे इसका फाइनल लुक आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा प्यारा कुर्ता हमारा बन के रेडी हुआ है। तो आप चाहें तो इसे थोड़ा सा और शॉर्ट भी बना सकते हैं, लॉन्ग भी बना सकते हैं, लेकिन आजकल जो है वो बहुत ज़्यादा ट्रेंड है कोट सूट का, जो है वो फैशन चल रहा है। तो आप लोग भी जो है कम फैब्रिक में इस तरीके का जो है वो डिज़ाइनर कुर्ता और पैंट बना के रेडी कर सकते हैं। तो ये देखिए इसका फाइनल लुक। तो ये देखिए इसका पैंट भी मैंने रेडी किया है सेम फैब्रिक से। तो अगली वीडियो में जो है आप और भी अलग-अलग डिज़ाइन के कोट सूट की cutting और stitching सीखेंगे मेरे चैनल पे। तो वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दुआओं में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।